अब यह यह फोप्र लोक्म टुट वीडिवें हम जो है हमारी डिक्शनरी जो डेटा टाइप चम चंटिनू कर रहे थे हमारी पॉइथन की डेटा स्टक्चर से वन सिरी इसके अंदर जो है डिक्शनरी के एलेमेंट को हम कैसे एक्सेस कर सकते हैं उसके ओपर हमारी आज की वीडियो है तो बने रही है इस वीडियो के अंदर यह वीडियो चाहे हमारी बहुत ही इंट्रस्टिंग होने वाली है इसके अंदर जो है हम accessing elements of a dictionary करने वाले हैं जो की कुछ हटके है कुछ unique है जैसे कि हम elements को access करते थे लिस्ट के अंदर से टपल के अंदर क्या होता था हम directly क्या करते थे लेस्ट या फे टपल का नहीं और उसके बाद index value हम data transfer कर देते थे और हम उसका particular element access कर लेते थे बड़ dictionary के अंदर ऐसा नहीं होता friends because dictionary जो है key value pair से बनी होती है तो चलिए देखते हैं इसके डेफिनेशन को और इसके particular syntax को कि हम कैसे elements को access कर सकते हैं एक particular dictionary के अंदर से so while accessing the elements from dictionary you need the key जैसा भी मैंने आपको बता है key value pair से dictionary बनी होती है तो अगर हमें dictionary के अंदर से कोई element access करना है तो उसकी हमें key पता होनी चाहिए या फिर key हमारे पास होनी चाहिए while in list the elements are accessed through their index और जैसा मैंने भी आपको बता है कि list के अंदर जो है हम direct index value pass करके elements को access कर सकते हैं but in dictionaries the elements are accessed through the keys defined in the key value pairs dictionary के अंदर जो key value pairs होते हैं उसके अंदर जो key होती है उसके त्रू जो है हम किसी particular element को access कर सकते हैं in the dictionary और इस syntax क्या होगा हमारा simple basic syntax है dictionary name जो जिस भी name के अंदर है जिस भी variable name के अंदर हमने dictionary को store कराया है और उसके बाद square brackets के अंदर हम key pass करेंगे कि मुझे इस particular key की value चाहिए तो suppose मेरे पास यह एक dictionary है teachers नाम से जो की store करके रखती है कि कौन सा teacher कौन सा subject पढ़ाता है तो जो भी name है teachers के वो मेरे key है और जो मेरी subject पढ़ाते है और particular subject वो है मेरा value तो इस key value के pair से जो है मेरी dictionary create हो जाती है यहां पर जिसके अंदर मेरे particular elements है राहूल जो की मेरा key है उसकी value है python राम की की है उसकी value है Java किरन की है और उसकी value है math तो इस particular form में जो है हमने dictionary create कर लिया हमारे पास हमने माल लिया कि we have created the dictionary teacher तो अब अगर मुझे उस teachers नाम की dictionary में से कोई element को access करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा teachers जैसे कि हमने syntax देखा था dictionary name और square brackets के अंदर key pass करनी है तो teachers dictionary name और square bracket के में अंदर मैंने key pass कर दी राहूल because यहां पर मेरा राहूल एक key है अब जैसी मैंसे pass करके enter hit करूंगा हमारे python के ideally के अंदर and answer will come हमारे पास answer क्या आएगा python answer python क्यों आया because इस राहूल नाम का जो key है उसकी value क्या है python है इसी तरह हम राम किरन यह जितने भी number of elements की हमारी dictionary है उसके particular element को access कर सकते हैं अब suppose मुझे एक basically line print करनी है कि this teacher teaches this subject so print command का मैं basic use करूंगा print और यहां पर normal जो हम string pass करते हैं कोई भी message को प्रेंट करने के लिए वैसे मैं